तैसिल मुख्याले से साथ किलो मीटर दोरिस्तित गाउं बावडा में बिती रात को बदमाश बावडा मनासा रोड पर बने मकान में चोरी की नियत से घुज गए बदमाशों को बाड़े में चुराने के लिए कोई वस्तु नहीं मिली तो वहाँ पर सो रहे मालिक के साथ मारपिट कर भाग गए मामले में पिडित ने बिती रात को ही मनासा थाने में अग्याद बदमाशों के खिलाफ रिपोर्ट दच करवाने की बात कहे वही मामले में गाउं बावडा निवासी पिडित लंचोड पिता रामप्रसाद पाटिदा ने बताया कि मैं हमेशा की तरह बाड़े में सो रहा था बाड़े में लरसुन सहीत अनिकरशी उपच पड़ी हुई थी बिती रात को चोरी की नियत से चार पाच लोग बाड़े में गुसाए और मुझसे कहने लगे की पोस्ता दाना कहा है जब मैंने मना किया कि मेरे पास पोस्ता दाना नहीं है तो मेरे साथ मारपीट करने लगे मेरे साथ मारपिट करने वो चलाने की आवाज सुनकर ग्रामी नैकतित हुए तब तक बदमाश मेरा मुबाइल लेकर भाग चुके थे परीजिनों के साथ मिलकर रात को ही मनासा पुली स्थाने में अग्याद बदमाशों के खिलाव रिपोर्ट दच करवाई पिडित को सीर एवं अनी जगर गंबेश चोटी लगनी पर जिलाच के साले में भरती करवाया गया जहां पर उनका इलाग जारी है बता दे कि पिडित मनासा नियाले में बाबु के पत पर पदस्त है